1913 संगराम की योध्धा, मौलिक चिंतक और दार्शनिक डॉक्टर राम मनुहर लोहिया की आज यानि की 23 मार्च को जयनती हैं ऐसे में आईए उनके बारे में कुछ खास बाते जानते हैं भारत के राजनीतिक मंच के चौथे, पाचवे और छटे दशक के जबरदस्त, तूफानी आकर्शक, बहुचर्चित और सुर्ख्यों में रहने वाले इस नेता का जन 23 मार्च 1910 को उत्रप्रदेश की फैजबाद में हुआ था उनके पिता जी श्री हीरालाल पेशे से तो अध्यापक थे, पर दिल से एक सच्चे राष्ट भग थे धाई साल की उम्रों में ही लोहिया जी की मा चंद्रा देवी का दिहान थो गया था उन्हें पालने वाली उनकी दादी और परिवार की एक नाइन थी पिता गांधी भक्त थे जिसकी वज़े से गांधी जी के वेक्तित्व का उन पर गहरा असर हुआ